आज का क्वेश्चन है when a body falls toward the earth then its total energy मतलब उसकी टोटल एनर्जी में क्या क्या चेंजेस आते हैं या फिर नहीं भी आते हैं तो वो चीज आपको डिस्कस करनी है। जब कोई भी ऑब्जेक्ट अर्थ की तरफ गिरता है तो क्या उसकी एनर्जी जो है वो इंक्रीज करती है या फिर वो डिक्रीज करती है या फिर वो कांस्टेंट रहती है, कोई चेंज नहीं आता एनर्जी में। तो चलिए आज इसको देख लेते हैं हम एक एग्जाम्पल से, ये प्रूव भी हो जाएगा कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी का। तो आज हम एक क्वेश्चन से दो दो टॉपिक्स को क्लियर कर लेंगे। मान लो ये एक बिल्डिंग है, इसकी जो हाइट है वो कितनी है, 90 मीटर। ये 90 मीटर की एक बिल्डिंग है। एक बॉल मैंने एकदम ऊपर ले जाकर रख दी टॉप पे, तो मतलब ये जो बॉल हो गई वो ग्राउंड से 90 मीटर ऊपर है, ठीक है। अब हमें, अब हमने क्या करा, आपको यहाँ पर लेकर एक कैमरा लेकर यहाँ पर खड़ा कर दिया। अब मैंने इस बॉल को नीचे घेरा। देखो फ्रीली, फ्री फॉल का मतलब क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। फ्री फॉल का मतलब वहां पर लिखा है ना क्वेश्चन में फ्रीली फॉल, तो फ्रीली फॉल का मतलब होता है यहाँ पर जो एयर रेजिस्टेंस लग रहे हैं, मतलब जब भी कोई ऑब्जेक्ट नीचे गिरता है अर्थ की तरफ तो उस पर कुछ रेजिस्टेंस लगता है, वो क्या लगता है, हवा। हवा इसको रोकती है नीचे गिरने से, इसकी स्पीड को कुछ तो इफेक्ट करती है, भले ही वो बहुत थोड़ा सा हो, ठीक है, तो कुछ तो इफेक्ट करती है। तो फ्रीली फॉल का मतलब है ये जो एयर रेजिस्टेंस है ना, इसको हम हटा दें, ये एकदम फ्री फॉल कर रही है, ऐसे कोई रुकावट नहीं है इसके ऊपर, ठीक है। तो मैंने बॉल नीचे घेरी, मैंने आपको कहा था जब ये बॉल, अ, <coughs> 90 मीटर से 30 मीटर नीचे आ जाए, मतलब ये जो डिस्टेंस था वो 30 मीटर नीचे आया, आपको एक फोटो क्लिक करनी है, आपने कर ली। फिर मैंने कहा एक और फोटो क्लिक करना, जब ये और 30 मीटर नीचे आ जाए, आपने फिर से कर ली, आपने फिर से कर ली जब ये 30 मीटर नीचे आई। तो एट the end आपने तीन फोटोज इसकी क्लिक करी जब ये 30 30 मीटर नीचे आ रही थी। अब मैं आपसे पूछता हूं, इसकी एनर्जी में चेंज आ रहा है जब ये नीचे आ रही है? आप कहोगे आ रहा है। क्यों? इसके लिए आपको पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी के बारे में पता होना चाहिए। पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है? ये डिपेंड करती है कि बॉडी, जो कोई भी एक बॉडी है वो कितनी हाइट पर है ग्राउंड से। अगर एक बॉडी ग्राउंड से 90 मीटर की हाइट पे है, ग्राउंड से 90 मीटर की हाइट पे है, तो उस बॉडी की पोटेंशियल एनर्जी कुछ होगी बिकॉज वो कुछ ऊपर है ग्राउंड से। और अगर कोई बॉडी 60 मीटर अबव है ग्राउंड से, तो आप कह सकते हो कि इसके पास ज्यादा पोटेंशियल एनर्जी है, इसके पास एक कम पोटेंशियल एनर्जी है, बिकॉज जितनी ज्यादा हाइट उतनी ज्यादा पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है। काइनेटिक एनर्जी क्या होता है? अगर आपकी बॉडी कुछ मोशन कर रही है, मान लो वाइब्रेट हो रही हो या फिर वो चल रही हो या फिर वो गिर रही हो, तब भी उसके पास काइनेटिक एनर्जी होती है। तो एट द एंड अगर बॉडी में मोशन है तो उसके पास काइनेटिक एनर्जी होगी, अगर बॉडी कुछ हाइट पर है तो उसके पास पोटेंशियल एनर्जी भी होगी, ठीक है। पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला होता है M G H, kinetic energy का होता है हाफ एम वी स्क्वायर। चलिए अब यहां पर आ जाओ। अगर मैं इस पोजीशंस को नाम दे दूं ए बी सी डी, अगर मैं इन चारों पॉइंट्स पर एनर्जी निकाल दूं और वो अगर सेम आ जाए तो हम प्रूव कर देंगे कि जो आपकी एनर्जी है वो फ्री फॉल में कांस्टेंट रहती है। अगर वो बढ़ती हुई आ जाए तो हो जाएगा इसका इंक्रीज इसका आंसर, अगर वो घटती हुई आ जाए तो डिक्रीज हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं निकाल रहा हूं एनर्जी एट पॉइंट ए।
पॉइंट ए जब बॉल पॉइंट ए पर थी तो उसके पास कौन सी एनर्जी थी? देखो टोटल एनर्जी जो यहाँ पर लिखा हुआ है टोटल एनर्जी इक्वल होती है जितनी एनर्जी उस बॉल के पास हो। एट the end इसको हम potential energy plus kinetic energy का सम भी कहते हैं और इसको ही हम मैकेनिकल एनर्जी भी कह देते हैं। आप लिख लेना अपने नोट्स में, मैकेनिकल एनर्जी भी कह देते हैं। मैकेनिकल एनर्जी क्या होता है? Sum of potential energy plus kinetic energy. तो क्या बॉल ए के पास पोटेंशियल एनर्जी है? हाँ है, because वो ग्राउंड से 90 मीटर ऊपर है। तो हम निकाल लेते हैं। पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला था एम जी एच। तो यहाँ पर मास मान लो जो बॉल का है वो क्या है, टू के जी, दो किलो की बॉल है। तो टू आप यहाँ पर रखो, एम जी एच फॉर्मूला था ना, तो टू जी यहाँ पर क्या है, acceleration due to gravity. जब बॉल नीचे गिर रही है तो उसके पास कुछ एक्सेलरेशन होगा और इस वाले एक्सेलरेशन को हम कहते हैं एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। इसकी वैल्यू होती है 9.8, पर हम यहाँ पर ले रहे हैं 10 because calculation easy हो जाएगा। हाइट क्या है आपकी ग्राउंड से? हमेशा पोटेंशियल एनर्जी निकालते हुए जो आपका ऑब्जेक्ट होगा उसकी हाइट देखनी है ग्राउंड से कितनी है, तो कितनी है 90 मीटर इंटू 90, तो ये कितनी होगी नाइन नाइन हंड्रेड एटीन, अट्ठारह सौ जूल, ठीक है, क्योंकि एनर्जी की यूनिट होती है जूल। अब काइनेटिक एनर्जी इसके पास थी, यहाँ पर देखो ये बॉल रेस्ट पर थी, ये खाली एक हाइट पर पड़ी हुई थी, इस, इसके बॉल पर कोई मोशन नहीं हो रहा था, ये बॉल मोशन नहीं कर रही थी, रेस्ट पे थी। तो काइनेटिक एनर्जी जीरो होगी, जीरो होगी और जीरो होगी। अट्ठारह सौ में जीरो प्लस करो अट्ठारह सौ ही आएगा, ठीक है। तो एनर्जी एट पॉइंट है हमने निकाल ली। इसी तरीके से हमने स-, हमें हर जगह निकालनी है। चलिए यहाँ पर देखो एनर्जी एट पॉइंट बी, अब थोड़ा सा खेल बदलेगा। एनर्जी एट पॉइंट बी निकालने के बाद देखो टोटल एनर्जी निकालनी थी हमें, क्या होती है potential energy plus kinetic energy. अब जरा देखो बॉल कुछ हाइट पर है, कुछ हाइट पर है ग्राउंड से, हाँ जी है, पर कितना हाइट पर है, वो 30 मीटर नीचे आ चुकी है। तो 90 माइनस थर्टी हो जाएगा, ये क्या था 90 पूरा, और 90 में से अगर हम ये डिस्टेंस माइनस कर दे तो बॉल जो थी वो ग्राउंड से 60 मीटर ऊपर रह गई। तो हम पोटेंशियल एनर्जी हमेशा कौन से डिस्टेंस देखते हैं, ग्राउंड से डिस्टेंस देखते हैं। इस बात का ध्यान रखना, बच्चे यहीं पे गलती करते हैं। चलिए फर्स्ट ऑफ ऑल हम पोटेंशियल एनर्जी निकालते हैं। मास कितना था टू के जी, जी कितना है टेन ही ले लो। हाइट कितनी है, अब हाइट चेंज हुई है, कितनी होगी सिक्सटी। चलिए सिक्स टू ट्वेल्व मतलब बारह सौ जूल। काइनेटिक एनर्जी है इस बॉल के पास, हाँ जी अब इसके पास काइनेटिक एनर्जी भी है because ये कुछ मोशन कर कर नीचे आई है, ठीक है। इस बॉडी को कुछ डिस्टर्बेंस हुई है तभी वो नीचे आई है और उसने कुछ मोशन हुआ है उसकी बॉडी में। चलिए अब वो निकालते हैं। काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला होता है half M V square, half M V square. मैं इसको यहाँ पर फाइंड करता हूँ, ठीक है। देखो मास हमें पता है कितना है टू, लिख देता हूँ हाफ एम कितना है टू, we square हमें नहीं पता। We square की वैल्यू हम कैसे फाइंड करेंगे, अरे ये फाइंड करेंगे हम इक्वेशन ऑफ मोशन से। किस तरीके से, यहाँ पर आ जाओ, V square minus U square equals to two A S, आपको पता ही होगा। We square हमें निकालना है, you square या इनिशियल वेलोसिटी, इनिशियल वेलोसिटी कैसी थी, वो जीरो था इनिशियली, रेस्ट पर था। एसेलरेशन क्या है, एसेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कितना होता है टेन, टेन ले लो। एस क्या है हाइट, यहाँ पर हाइट कितनी है यहाँ पर हाइट कितनी, अरे नहीं, ये वाली हाइट हमें नहीं लेनी है, हम बात कर रहे हैं काइनेटिक एनर्जी की। तो काइनेटिक एनर्जी की बात हम या ये जो we square निकाल रहे हैं, हम निकाल रहे हैं इतने से एरिया की वेलोसिटी, ठीक है, इतने से एरिया की वेलोसिटी। तो इतने एरिया का ही डिस्टेंस लेंगे, कितना हो गया थर्टी। सो we square आपका आ गया थ्री टू ज़ा सिक्स, मतलब सिक्स हंड्रेड जूल कह रहा हूं, मीटर पर सेकंड, ठीक है। चलिए अब इस वैल्यू को आप उठाकर डायरेक्ट यहां पर रख दिए, इसका रूट मत करना क्योंकि हमें we square की ही वैल्यू चाहिए। तो आप लिख दो सिक्स हंड्रेड, टू से टू गया, ये कितना आ गया सिक्स हंड्रेड, तो बारह सौ प्लस छह सौ जूल कितना आ गया अट्ठारह सौ। कुछ दिखना शुरू हुआ। एनर्जी एट पॉइंट बी कितना आया अट्ठारह सौ, एनर्जी एट पॉइंट ए कितना आया अट्ठारह सौ। इसी तरीके से energy of, energy at point C भी आपका यही आएगा अट्ठारह सौ, and energy at point D भी आपका क्या आएगा अट्ठारह सौ। तो इस तरीके से आपको पता चल जाएगा जो आपकी एनर्जी होती है फ्री फॉल में, energy at energy of any object, any object when it is doing free fall, its, uh, total energy is conserved या फिर कांस्टेंट। अब एक बात सुन लो, टोटल एनर्जी की बात कर रहा हूं, पोटेंशियल एनर्जी पल पल चेंज हो रही है, जैसे जैसे उसका हाइट चेंज होगी वैसे पोटेंशियल एनर्जी चेंज होगी, जिस तरीके से उसकी वेलोसिटी चेंज होगी उस तरीके से उसकी काइनेटिक एनर्जी चेंज होगी, ठीक है। तो ये था आपका क्वेश्चन। चलिए।